हाय एवरीवन, मैं रॉबिन आप सभी को फिर से एक बार वेलकम करता हूं Unacademy live SSC exam के एक और सेशन में, जहां पर मैं आपके साथ डिस्कशन करूंगा इंपॉर्टेंट idioms का और ट्राई करूंगा कि आप इन idioms को पिक्चर के थ्रू किस तरीके से याद रख सकते हैं। अगर आपको कोई भी इडियम कहीं भी मिलता है तो आप अपने दिमाग में कि उसकी एक पिक्चर क्रिएट कर सकते हैं ताकि आपको वो इडियम ज़्यादा समय तक याद रहे। ये कुछ मेरे बारे में जानकारी। My name is Robin. तो चलिए हम अपने सेशन को स्टार्ट करेंगे। पहला आपके सामने मैं वर्ड यूज़ करता हूँ, now she is really in a pickle, यानी कि she is really in a pickle. इस स्टेटमेंट से मैंने आपको इडियम आपके सामने रखा कि इन अ पिकल। अब देखिए, इन अ पिकल का अर्थ जानने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि पहले के टाइम पर क्या होता था। लोग अपनी सब्जियों को या फिर मीट को स्पॉइल होने से बचाने के लिए रेफ्रिजरेटर में तो रख नहीं पाते थे, क्योंकि रेफ्रिजरेटर्स वहाँ पर हुआ नहीं करते थे। तो अब क्या करने लगे लोग, कुछ लार्ज बैरल्स में विनेगर का पानी रखकर, यानी कि विनेगर को रखकर या फिर ब्राइन सॉल्यूशन को रखकर उसके अंदर अपनी चीज़ों को बचाने लगे। अब मैं आपसे कहता हूं कि आप किसी ऐसे बैरल के ऊपर रखे हुए ढक्कन पर जाकर बैठ जाते हैं, आपको आइडिया नहीं है कि आप कहाँ बैठे हैं और आप गिर जाते हैं उसके अंदर। दैट मीन्स यहाँ से एक आइडिया निकला कि that you are in a pickle. तो मीनिंग यहाँ से निकलता है कि you are in a situation which is troubleistic, यानी कि you are in an unpleasant situation. तो हर इडियम अपने आप से एक हिस्ट्री रखता है जहाँ से वो इडियम एक्चुअली ओरिजिनेटेड हैं, जहाँ से वो इडियम निकल कर आए हैं। ऐसी सिचुएशन को ही आपको जानने की ज़रूरत है और अगर आप ये चीज़ें जान गए तो आपको ये इडियम याद रखने में बहुत ही आसानी होगी। तो मैंने आपसे कहा, आपको इसका बैकग्राउंड बताया कि ये जो इडियम था ये कहाँ से निकला था। तो ये हो गया आपका in a pickle, which means that you are in a trouble और in an unpleasant situation. Next मैं आपसे बोलता हूँ, whenever he performs he gets butterflies in the stomach. तो देखिए, इडियम आपका यहाँ से निकला बटरफ्लाइज इन द स्टोमक, आप सभी को पता होगा, लेकिन मैं आपसे यहाँ पर इसका आइडिया बताने की कोशिश करूंगा ताकि आप अलग-अलग इडियम को आइडियाज़ के थ्रू याद रख सकेंगे। मैंने बोला बटरफ्लाइज इन द स्टोमक। तो देखिए, मैं अगर आपसे अगले ही पल ये कहूँ कि चलिए मैं आपका स्पेलिंग टेस्ट लेता हूँ, या फिर मैं आपसे कहता हूँ कि आप ग्राउंड में जाइए और बैटिंग कीजिए, या फिर मैं आपसे कहूँ कि भाई स्टेज पे जाओ और गाना गाओ, तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, आप बहुत ज़्यादा टेंस हो जाते हैं, आप बहुत ज़्यादा स्कैर्ड यानी कि डर जाते हैं। आपको क्या होता है, आपके पेट में फ्लैटरी काइंड ऑफ फीलिंग आने लगती है, आपको सेंसेशन होने लगता है और ऐसे लगता है कि भाई क्या मेरे पेट में कुछ बटरफ्लाइज जैसा महसूस तो नहीं हो रहा है। Means it's a kind of situation जहाँ पर आप बहुत ज़्यादा नर्वसनेस फील करते हैं। अब इस नर्वसनेस की फीलिंग के लिए ही आपका ये यहाँ पर इडियम यूज हुआ, butterflies in the stomach means you are in a situation जहाँ पर आपको एक वियर्ड फीलिंग होती है which is caused by fear और नर्वसनेस। तो ये हो गया आपका बटरफ्लाइज इन द स्टोमक।
नेक्स्ट आपका आता है she certainly opened a can of worms this time. तो यहाँ से आपका idiom निकला open a can of worms. Open a can of worms का अगर मैं आपसे बोलूं कि भाई आपने एक कैन को ओपन कर दिया है जो फिल्ड थी किससे, वॉर्म्स से। अब क्या होगा, अगर आपने उसे ओपन कर दिया है सारे वॉर्म्स क्या हो जाएंगे, बाहर आ जाएंगे और आप एबल नहीं होंगे उन सारे वॉर्म्स को वापस उस कैन के अंदर रख पाएंगे। लोग क्या करने लगेंगे, चिल्लाने लगेंगे, इधर उधर आपके वॉर्म्स जो हैं वो फैल जाएंगे। अब ऐसी कंडीशन में आप कहाँ पर आ जाएंगे, कैसे सिचुएशन में आ जाएंगे, when you are feeling very troubleistic. आप क्या करेंगे आपको पता ही नहीं चलेगा कि भाई आपने क्या किया और आपकी ये सिचुएशन क्या हो जाएगी, अनहैंडेबल हो जाएगी। Means if you open a can of worms, तो मीनिंग यहाँ से निकल कर आएगा कि आपने एक ऐसी सिचुएशन को स्टार्ट कर दिया है कि you started a situation जहाँ पर बहुत ज़्यादा ट्रबल आपको होने वाला है और इस सिचुएशन को बहुत ही कठिनाई होगी आपको रोकने में। तो यहाँ से आपका आइडिया क्रिएट हुआ open a can of worms. Next आपके सामने every time you go to a garage sale you come home with another white elephant. अब वाइट एलिफेंट का ये idiom आपके सामने निकल कर आता है कि भाई what is the meaning of white elephant. अब देखिए मैं आपको यहाँ की इसकी हिस्ट्री बताने की कोशिश करता हूँ। पहले टाइम पर, अ, थाईलैंड में क्या होता था, एक वाइट एलिफेंट को बहुत ज़्यादा सैक्रेड एनिमल मानते थे, बहुत ज़्यादा पूजा पाठ उसकी होती थी। तो जब भी वहाँ का राजा यानी कि थाईलैंड का राजा नाराज़ हो जाता था किसी भी आदमी से, किसी को भी उसे गुस्सा आता था किसी पर भी, तो वो क्या करता था, उसको एक वाइट एलिफेंट दे देता था। ऐसा वो क्यों करता था कि भाई वाइट एलिफेंट को जो आदमी ले जाएगा, obviously there was no use of those white animals, white elephants. भाई वो पूजनीय है, आप उससे कुछ काम तो करा नहीं सकते। अब उसकी मेंटेनेंस के लिए आपको क्या करना होगा, उसको काफ़ी कुछ खिलाना पिलाना पड़ेगा। आप मार्केट जाएंगे, काम करेंगे, वापस आएंगे, उसको खिला देंगे पिला देंगे। मतलब आपने एक ऐसी चीज़ को पाल लिया है अपने कंधे कि आप सिर्फ वहाँ पर घाटे में जा रहे हैं, एक यूजलेस पोजीशन आपने ले लिया है। तो यहाँ पर वाइट एलिफेंट का जो अर्थ निकल कर आता है, a totally useless possession that you would like to get rid of, यानी कि आप इस सिचुएशन से निकलना चाहते हैं और आप नहीं चाहते कि मैं यहाँ पर अपनी इस कंडीशन में फंसा रहूँ और हमेशा खर्चे करता रहूँ। नेक्स्ट है आपका swim away, don't bury your hand head in the sand. तो यहाँ से idiom आपका निकला bury your head in the sand. तो देखिए मैं आपसे बोलता हूँ कि पुराने टाइम पर क्या हुआ करता था ना, ऑस्ट्रिच जब भी अपना सर मट्टी में घुसा लिया जाता था, लोग बोलते थे कि ये इसलिए करता है क्योंकि ये अपने एनिमी को ये दिखाना चाहता है कि भाई मैं तुम्हें नहीं देख पा रहा तो इसका मतलब आप भी मुझे नहीं देख पाओगे।
यानी कि अपनी ऐसी सिचुएशन को जहाँ पर वो उसे फेस नहीं करना चाहता था, उसे डर लगता था, तो लोगों ने बोल दिया कि भाई ऑस्ट्रिच ऐसा इसलिए करता है कि वो अपनी उस सिचुएशन को अवॉइड करना चाहता है। लेकिन ऑस्ट्रिच ऐसा नहीं करते हैं। ऑस्ट्रिच बहुत ही बहादुर होते हैं। अगर आपको किसी एक you know गुस्से वाले ऑस्ट्रिच ने पकड़ लिया तो then he will get to know, ठीक है। बट अभी की कंडीशन में आपसे बोलूँ कि आप किसी सिचुएशन को अवॉइड करना चाहते हैं, आप कोशिश कर रहे हैं कि भाई वो सिचुएशन उतनी हार्मफुल नहीं है जितना आप उसे महसूस कराना चाहते हैं। तो bury your head in the sand का अर्थ निकल कर आएगा that pretend the danger doesn't exist, यानी कि आप ऐसा प्रिटेंड कर रहे हैं कि कुछ कुछ ऐसा खतरा है ही नहीं, जबकि वहाँ पर एक्चुअली में खतरा होता है। मतलब आप एक को पता है कि भाई इधर आपको खतरा है, आप क्या कर रहे हैं, आंख बंद करके जा रहे हैं, आप ऐसा प्रिटेंड कर रहे हैं कि भाई मुझे पता ही नहीं है, मतलब खतरा हो ही नहीं सकता। So that is the meaning जहाँ पर आप ईडियम का अर्थ निकालते हैं, bury your head in the sand means when you are pretending कि डजेंट एग्जिस्ट व्हाट डेंजर, लेकिन एक्चुअली में क्या है, डेंजर वहाँ पर है। तो ये मैंने आपसे कुछ idioms देखिए यहाँ पर डिस्कस किए, लेकिन अब मैं आपको मेन चीज़ यहाँ से बताऊंगा कि आप हमेशा क्या करना है। जो भी चीज़ आप याद करते हैं, मैंने आपसे वोकेबलरी का भी डिस्कशन करता हूँ जहाँ पर मैं आपको पिक्चर्स की यूज़ से वोकेबलरी को याद करने के लिए बोलता हूँ। आप किसी की बताई हुई पिक्चर्स को मत लीजिए, आप अपने दिमाग में एक आइडिया क्रिएट कीजिए हर शब्द को लेकर, चाहे वो वन वर्ड हो, चाहे वो ईडियम हो, चाहे वो वोकेबलरी का कोई सा भी सेक्शन हो। तो मैं यही कहूँगा, अगर आपके दिमाग में एक आइडिया है, एक पिक्चर है, आपने एक बैकग्राउंड सेट कर लिया है उस चीज़ को लेके, तो आप उसको कभी नहीं भूल पाएंगे। तो अगर आपको ये सेशन पसंद आया प्लीज़ do like it. मैं ऐसे ही आपके लिए सेशन चलाता रहूँगा। शेयर करें इसे अपने फ्रेंड्स के साथ, सब्सक्राइब करें चैनल को और फॉलो करें Telegram के और Instagram के पेज को। मैं फिर से मिलूंगा नेक्स्ट पार्ट में आपके साथ। अपना ख्याल रखिए। Take care, bye bye and thank you.